Hello guys, welcome to our YouTube channel Study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, तीन अप्रैल को जो अपर पीसीएस प्रीलिम्स का एग्जाम उत्तराखंड के लोक सेवा आयोग के द्वारा कंडक्ट कराया गया था, उसका सॉल्यूशन वीडियो आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 6.3 के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। देखिए, इस क्वेश्चन पेपर के जितने भी क्वेश्चन हैं आपको बिल्कुल एक्यूरेट आंसर इनका बताया जाएगा, लेकिन आपको फिर भी किसी भी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, आपका डाउट क्लियर करा दिया जाएगा। तो चलिए आज के इस, इस पेपर को स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन था, एक मुद्रा के मूल्य में वृद्धि दूसरी की तुलना में है। देखिए, एक मुद्रा के मूल्य में वृद्धि दूसरे की तुलना में है, मुद्रा का मूल्य ह्रास। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इन कथनों में से सही कथन है मुद्रास्फीति उधार लेने वालों को लाभ पहुंचाती है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिए, वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधार के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था में तीन में से क्या परिवर्तन हुआ है? देखिए, वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधार के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था में इनमें से क्या परिवर्तन हुआ है? एक तो एफडीआई का अंतःप्रवाह बढ़ गया है, दूसरा विदेशी विनिमय कोष में वृद्धि हुई है। तो ऑप्शन ए और बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा, दोनों ए और बी। अगला देखिएगा, स्वेट इक्विटी शेयर्स निम्नलिखित में से किसे आवंटित किए जाते हैं? स्वेट इक्विटी शेयर्स जो हैं ये आवंटित किए जाते हैं कंपनी के कर्मचारियों को। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर था। अगला देखिए, राष्ट्र किस किन वस्तु वस्तुओं के उत्पादन को बढ़ाने के लिए की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गेहूं, चावल, दालें सभी हो जाएगा। तो यह सभी आपके राइट आंसर है, ऑप्शन डी। अगला देखिए, भारत में किस प्रकार की प्रणाली पाई जाती है? भारत में पाई जाती है प्रगतिशील प्रणाली। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है।
अगला देखिए, निम्न में से कौन सी योजना रोलिंग प्लान कही जाती है? रोलिंग प्लान कही जाती है कौन सी योजना? पांचवी योजना, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इनमें से सही कथन था आपका ए और बी, दोनों सही थे, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में प्रतिपादित समावेशी विकास में निम्नलिखित में क्या शामिल नहीं था? तो इसका राइट आंसर है पूंजी बाजार को मजबूत बनाना। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ के बारे में क्या सही है? देखिए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ के बारे में सही है, यह देश के केंद्रीय बैंक को कर्ज देता है। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का। अगला देखिएगा, यदि प्राथमिक घाटा शून्य है तब उधार की राशि होगी। यदि प्राथमिक घाटा शून्य है तो उधार की राशि होगी ब्याज भुगतान के ठीक बराबर। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, यूएनडीपी के किस मानव विकास रिपोर्ट में लिंग असमानता सूचकांक की शुरुआत हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एसडीआर 2010। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट 2020 में भारत का मानव विकास सूचकांक यानी एचडीआई रैंक क्या है? देखिए, ये क्वेश्चन सीधा फंसा हुआ है हमारे एक वीडियो से। इसका देखिए सॉल्यूशन जो आपका सूचकांक वाली वीडियो एक अपलोड की थी हमने अपने YouTube channel study with aim से, एम पर, तो वहाँ पर ये क्वेश्चन वहाँ से बिल्कुल सीधा फंसा हुआ है। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए विथ प्रूफ दिखाती हूँ आपको कौन सा क्वेश्चन है ये। तो ये देखिए मैंने मार्क कर दिया है कौन सा ये क्वेश्चन है। मानव विकास सूचकांक संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी। तो ये इसका राइट आंसर क्या था? इकतीसवां रैंक था इसमें भारत का 2020 में। तो इसका करेक्ट आंसर ये था। ये सूचकांक वाली जो वीडियो एक बार अपलोड की थी मैंने, तो वहाँ से ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया है, तो सीधे छपा है ये क्वेश्चन, आप देख सकते हैं हमारी YouTube channel study with aim के वीडियो से, जो वीडियो आपको सूचकांक वाली वीडियो प्रोवाइड कराई गई थी। इसीलिए आपसे बोलती हूँ कि हर वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, पता नहीं कौन सी वीडियो से कौन सा क्वेश्चन पूछा जाए ये कंफर्म नहीं होता है, तो कोई भी वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो सकती है। तो सारी वीडियो जो Study with Aim के द्वारा आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं वे आप सभी लोग ज़रूर देखा कीजिए। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो ये क्वेश्चन जो है आपका ये सीधा ही आया हुआ है, तो इस क्वेश्चन क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ इकतीसवीं रैंक थी। अगला देखिए, निम्न में से किस वर्ष एमएसएमई का अध्ययन अद्यतन वर्गीकरण किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्ष 2020 में। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी गिल्ट एज्ड सिक्योरिटीज कहलाती है? देखिए, गिल्ट एज्ड सिक्योरिटीज कहलाती है सरकारी प्रतिभूतियाँ। ऑप्शन बीस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आगे और भी बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं हमारे सीरीज के, आपको बताऊँगी कौन-कौन से क्वेश्चन आए हुए हैं। अगला देखिए, बहुपक्षीय विनियोग गारंटी अभिकरण संबंधित है। देखिए, बहुपक्षीय विनियोग गारंटी अभिकरण यानी मीगा जो है ये संबंधित है। ये किससे संबंधित है? विश्व बैंक समूह से ये संबंधित है। अगला देखिए, वस्तु एवं सेवा कर द्वारा निम्नलिखित में से किस कर को समाप्त कर दिया गया है? तो इसका राइट आंसर था मूल्य संवर्धित कर। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिए, निम्न निम्नांकित में से कौन सा प्रतिष्ठान उत्तराखंड में स्थित नहीं है? तो उत्तराखंड में क्या स्थित नहीं है? H A L. Option C बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विदेशी प्रत्यक्ष निवेश का उदाहरण नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विदेशों में फार्मा कंपनी द्वारा निर्गत बॉन्ड अथवा स्टॉक का क्रय। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला देखिएगा, विश्व व्यापार संगठन की निम्नलिखित सभी कारणों में से कभी-कभी आलोचना की जाती है सिवाय इसके कि। इसका राइट आंसर क्या होगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। मेरे को इसमें डाउट लग रहा है, मेरे हिसाब से इसका पहला वाला जो आंसर होना चाहिए ये करेक्ट होना चाहिए, फिर भी डाउट है तो आप बताइएगा आपने कौन सा आंसर किया। अगला देखिए, उत्तराखंड में निम्नलिखित में से किस प्रकार के बैंकों की संख्या वर्ष 2020 में न्यूनतम थी? 2020-21 में न्यूनतम थी। तो इसका राइट आंसर था क्षेत्रीय बैंक। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। अगला देखिए, आनुवांशिकी विज्ञान यानी जेनेटिक्स का जनक या पिता किसे कहा जाता है? जेनेटिक्स का जनक कहा जाता है किसको? जोहान ग्रेगर मेंडल को, जॉन ग्रेगर मेंडल को कहा जाता है। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, रामसर स्थल क्या है? रामसर स्थल जो है ये अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियाँ हैं। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिएगा, वर्ष 2021 का रसायन शास्त्र का नोबेल पुरस्कार डैश को प्रदान किया गया। देखिए, वर्ष 2021 का रसायन शास्त्र का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था बेंजामिन लिस्ट व डेविड मैकमिलन को। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, वर्ष 2021 में 26वें संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कॉप 26 का आयोजन कहाँ हुआ था? तो देखिए, कॉप 26 का आयोजन हुआ था कहाँ पर? ग्लासगो में। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय संस्था डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी प्रकृति हेतु विश्व व्यापक कोष है, ये का प्रतीक चिन्ह है। तो अंतर्राष्ट्रीय संस्था डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का प्रतीक चिन्ह है महाकाय पांडा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिए, वर्तमान में भारत गणराज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, तो ये सभी को पता ही है, भारत रत्न है, तो ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, सुदूर संवेदन तकनीक में निम्न में से किसका प्रयोग होता है? सुदूर संवेदन तकनीक में प्रयोग होता है विद्युत चुंबकीय तरंगों का। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिए, झूम है। देखिए झूम जो है ये कृषि यानी खेती की एक पद्धति होती है, झूम विधि से खेती की जाती है, तो इस टाइप के सेंटेंस आपने पढ़े होंगे। तो झूम जो है ये खेती से संबंधित पद्धति थी। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, किस पदार्थ में बड़ी संख्या में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं और कम प्रतिरोध दर्शाता है तो कहलाता है, ये क्या कहलाता है? ये चालक कहलाता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, उत्तराखंड में वैट किस वर्ष प्रारंभ किया गया? देखिए ये क्वेश्चन आपको बताया हुआ था कि उत्तराखंड वाली जो सीरीज चलाई गई थी हमारे के हमारे द्वारा Study with Aim पर, तो उसमें आपको बताया हुआ था कि उत्तराखंड में वैट जो है ये किस वर्ष प्रारंभ किया गया था, तो इसका राइट आंसर क्या था आपका? वर्ष 2005 में। तो जिन लोगों ने हमारे YouTube channel study with aim वाली सीरीज से स्टडी की हुई है तो उनके काफ़ी क्वेश्चन सही हुए हैं इस पेपर के। अगला देखिए, उत्तराखंड के कितने पर्वतीय जिलों में वर्ष 2020-21 में चाय विकास कार्यक्रम संचालित किया गया? इसका राइट आंसर है 8 पर्वतीय जिलों में। अगला देखिएगा, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? देखिए स्कर्वी रोग होता है विटामिन सी की कमी के कारण, आप सभी को पता ही होगा। अगला देखिए, पशुओं में कृत्रिम गर्भाधान में प्रयुक्त शुक्राणुओं को डैश में संग्रहित किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तरल नाइट्रोजन में। ऑप्शन सी, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिए, निम्न में से किस रासायनिक ग्रुप से सेल्यूलोज संबंधित है? तो किस रासायनिक ग्रुप से? इसका राइट आंसर है शर्करा से। अगला देखिए, आनुवांशिकी अभियांत्रिकी प्रयोगों में अत्यंत उपयोगी दो जीवाणु हैं, तो ये कौन कौन से हैं जीवाणु हैं? एक है आपका एस एस्ट्रिकिया कोली व एग्रोबैक्टीरियम। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है एस्ट्रिकिया कोली और एग्रोबैक्टीरियम। अगला देखिए, दो जैविक समुदायों के मध्य का संक्रमण क्षेत्र कहलाता है। दो जैविक समुदायों के मध्य का संक्रमण क्षेत्र क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा इकोटोन। अगला देखिएगा, यदि कोई एक इनपुट हाई तथा आउटपुट भी हाई है तो गेट क्या होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा और गेट, जहाँ पर इनपुट हाई और आउटपुट भी हाई होता है तो और गेट होता है आपका। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिए, दिए गए लॉजिक सर्किट का आउटपुट सी है, तो आउटपुट सी एक है इसका। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिएगा, ओएसआई रेफरेंस मॉडल की किस लेयर पर आईपी एड्रेस का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर है नेटवर्क लेयर। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर सिस्टम में प्राथमिक मेमोरी है? तो कंप्यूटर सिस्टम में प्राथमिक मेमोरी क्या है? रैम, ऑप्शन सी। अगला देखिएगा, सीपीयू में कंट्रोल यूनिट का कार्य निम्न में से क्या है? तो आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, इसमें भी डाउट हो रहा है मुझे इस क्वेश्चन में भी। अगला देखिए, प्रकाश की गति अधिकतम होती है। प्रकाश की गति अधिकतम किसमें होती है? निर्वात में होती है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस जंतु को भूमि का कृषक या जोतने वाला कहा जाता है? ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, तो कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसका राइट आंसर है केचुआ। अगला देखिएगा, भारत में वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना किस वर्ष हुई थी? देखिए, आपका जो आर ओ आर ओ का पेपर हुआ था तो उसमें आपका एक क्वेश्चन पूछा गया था कि भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना किस वर्ष की गई थी। तो वहाँ पर जब आपका आपको सॉल्यूशन वीडियो उस पेपर का दिया गया था तो मैंने बोला था कि अगला जो पेपर होगा आपका उसमें पूछा जाएगा कि वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना किस वर्ष हुई थी। तो देखिए, सीधे पूछा गया है आज के इस पेपर में। आपका अपर पीसीएस प्रीलिम्स के जो पेपर हुआ है तीन तारीख को, उसमें पूछा गया है कि भार, भारत में वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना किस वर्ष हुई। तो आपसे जो बोला जाता है वो थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा ताकि आपके आगामी एग्जाम जो है वो करेक्ट हो पाए। देखिए, तो सीधा छपा हुआ है ये क्वेश्चन, मैंने बोला था कि ये आएगा, तो वर्ष 1906 बिल्कुल राइट आंसर था इसका। अगला देखिए, केदारनाथ वन्य जीव अभ्यारण्य को किस जंतु के संरक्षण हेतु स्थापित किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या था? कस-, हिमालयी कस्तूरी मृग। कई बार बताया है क्वेश्चन। अगला देखिए, इनमें से कौन सा उत्तराखंड का राजकीय वृक्ष है? तो बुरांस है, ये भी बताया था मैंने कहाँ पर पाया जाता है, कितनी ऊंचाई पर बुरांस पाया जाता है और इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है। कई डिटेल बताती हूँ ताकि आपको कोई भी क्वेश्चन आयोग पूछा जाए, पूछ दिया जाए आयोग के द्वारा आपसे, तो आप वहाँ पर करेक्ट करके आएँ। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसे नोबेल शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? देखिए, नोबेल शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है किसको? इसका राइट आंसर है मारिया रेसा और दिमित्री मुरातोव का। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन का। अगला देखिए, अन्नपूर्णा पर्वत पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? देखिए, अन्नपूर्णा पर्वत पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला हैं प्रियंका मोहिते। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिए, लता मंगेशकर को भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान यानी भारत रत्न किस वर्ष प्रदान किया गया? तो इसका राइट आंसर भी मैंने आपको बताया था, सर्वोच्च नागरिक सम्मान लता मंगेशकर को कब मिला? तो इसका राइट आंसर क्या था? इसका राइट आंसर था वर्ष 2001 में। अगला देखिएगा, मिताली एक्सप्रेस एक नई यात्री रेल जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया था, ढाका को किस भारतीय शहर के साथ जोड़ती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यू जलपाईगुड़ी। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिएगा, the world beneath his feet निम्न में से किसकी जीवनी है? The world beneath his feet जो है ये जीवनी है किसकी? पुलेला गोपीचंद की। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिएगा, किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री को ऑस्कर 2022 के लिए नामांकित किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा writing with fire. Option D बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन का। अगला देखिएगा, किस भारतीय राज्य ने जनवरी 2022 में छात्र स्टार्टअप और नवाचार नीति 2.0 की शुरुआत की है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है गुजरात। अगला देखिए, उत्तराखंड में मैती आंदोलन के जनक कौन है? कई बार क्वेश्चन बताया है मैती आंदोलन के जनक कौन है, मैती आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था, कहाँ पर किस लिए ये आंदोलन शुरू किया गया, सारे पॉइंट आपको बताती हूँ। उत्तराखंड की जो स्पेशल सीरीज चलती है रात को आठ बजे वाली, तो वहाँ से ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया है। तो आपका राइट आंसर क्या था? कल्याण सिंह रावत। अगला देखिए, उत्तराखंड में किस स्थान पर भारतीय मौसम मौसम विज्ञान ने एक डॉपलर वेदर रडार स्थापित किया था? इसका राइट आंसर भी मैंने आपको बताया हुआ था। तो इसका राइट आंसर क्या था? मुक्तेश्वर। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। तो जो लोग हमारी सीरीज को वाकई फॉलो करते हैं, डेली फॉलो करते हैं, तो उनके कई क्वेश्चन करेक्ट हुए हैं इस पेपर के। अगला देखिए, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को। अगला देखिए, निम्नलिखित समाचार पत्रों में से किसने प्रतिष्ठित लोकसभा लोक सेवा श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार 2021 जीता? तो देखिए, लोक सेवा श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार 2021 जीता the New York times ने। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ आपके खिलाड़ी के नाम दिए थे, दूसरी तरफ दिए थे टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में विजित पदक। तो टोक्यो ओलंपिक्स 2020 से रिलेटेड एक वीडियो आपको प्रोवाइड कराई गई थी, दो तीन वीडियो कराई थी वैसे, तो उनमें से भी ये क्वेश्चन आपके आए हुए हैं। तो जिन लोगों ने वो वीडियो देखी होगी तो उनके क्वेश्चन करेक्ट हुआ होगा। ये वाला भी पीवी सिंधु को मिला था कांस्य पदक, बजरंग पुनिया को रजत पदक नहीं मिला था, तो इसका इनकरेक्ट जो हो जाएगा ये ऑप्शन बी हो जाएगा। और मीराबाई चानू ने जीता था रजत पदक, नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक जीता था। तो इनकरेक्ट बताना है, इनकरेक्ट कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन बी। अगला देखिए, भारत में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की स्थापना किस स्थान पर की जा रही है? देखिए, जो आपका मॉक सीरीज चलाई गई थी स्पेशली अपर पीसीएस प्रीलिम्स के एग्जाम के लिए, तो उससे सीधा छपा है ये क्वेश्चन। मैं आपको विथ प्रूफ के साथ दिखाती हूँ कौन सा क्वेश्चन मैंने बताया था और कौन सा ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो देखिए, ये वाला क्वेश्चन मैंने आप के जो मॉक सीरीज चल रही थी उसमें बताया हुआ था कि प्रधानमंत्री द्वारा किस शहर में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी गई। तो इसका राइट आंसर क्या था? वहाँ पे इसका राइट आंसर था मेरठ। तो मेरठ इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जिन लोगों ने ये सीरीज फॉलो की है उनका ये क्वेश्चन भी बिल्कुल सही हुआ है। तो विथ प्रूफ के साथ आपको दिखा रही हूँ कौन सा क्वेश्चन छपा हुआ है सीधे ये पेपर में और कौन से सीरीज सीरीज से ये छपा हुआ है ये भी आपको बता रही हूँ, जो आपका स्पेशली प्रीलिम्स के एग्जाम के लिए मॉक सीरीज चलाई हुई है। तो मॉक सीरीज जो है आप देख लीजिएगा, जिन लोगों को अभी भी यकीन नहीं हो रहा है तो ये वहाँ से छपा हुआ है ये क्वेश्चन, तो आप देख सकते हैं हमारे मॉक सीरीज को। मॉक सीरीज नंबर तो मुझे याद नहीं है, लेकिन ये सीधे ही छपा हुआ है, वहाँ से आप देख लीजिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, दिसंबर 2020 में गृह मंत्रालय ने सशस्त्र बल विशेष शक्तियां अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के अंतर्गत निम्न में से किस राज्य को छह महीने के लिए अशांत क्षेत्र घोषित किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नागालैंड। तो जो भी आगामी एग्जाम के लिए हमारे Study with Aim पर सीरीज प्रोवाइड कराई जा रही हैं, वे लोग वो सीरीज़ आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। आपके आगामी एग्जाम के लिए भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट सीरीज़ डेली ही प्रोवाइड कराई जाती हैं, तो आगामी एग्ज़ाम के लिए भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी ये सीरीज़, जैसे कि इस एग्ज़ाम में आपको देखने को मिला। इसके अलावा आर ओ आर ओ का एग्ज़ाम भी उत्तराखंड के लोक सेवा आयोग के द्वारा कंडक्ट कराया गया था, तो उसमें भी special series R O R O के लिए हमारे द्वारा चलाई गई थी, तो उसमें भी कई क्वेश्चन आए हुए थे हमारे सीरीज़ से, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं Study with Aim को आगामी एग्जाम के लिए भी। अगला देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से भारत में किस रेलवे स्टेशन को हाल ही में निजी क्षेत्र की सहभागिता के साथ एयरपोर्ट की तरह की आधुनिक सुविधाओं वाला बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Rani Kamlapati station Bhopal. Option B इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिए, जंगली हाथियों को रेलवे ट्रैक से दूर रखने के लिए पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे द्वारा अपनाई गई अनूठी रणनीति का नाम बताएं। तो ये रणनीति कौन सी थी? Plan B. तो जो भी करंट के क्वेश्चन पूछे गए हैं आज के इस पेपर में, मतलब तीन तारीख को जो पेपर हुआ था उस पेपर में, तो आप सभी लोग इस पेपर के जो करंट के क्वेश्चन हैं वो ज़रूर याद रख लीजिए रख लीजिए ताकि आगामी एग्जाम के लिए भी आपके लिए हेल्पफुल हो सके। अगला देखिए, विश्व रैपिड शतरंज 2021 किसने जीता? इसका राइट आंसर है नोदिरबेक अब्दुस सत्तोरोव, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए प्रसिद्ध गंगा सागर मेला। देखिए ये गंगा सागर वाला क्वेश्चन भी आपको बताया हुआ था मैंने। प्रसिद्ध गंगा सागर मेला जो है ये निम्न में से किस भारतीय राज्य में आयोजित किया जाता है? तो ये पश्चिम बंगाल में आयोजित किया जाता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ चलचित्र यानी ड्रामा के लिए गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 जीता? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? The power of the dog. Option B इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिए, सुमेलित करना था यहाँ पे। देखिए ये क्वेश्चन भी आपका सीधा ही छपा हुआ है, मैं आपको दिखाती हूँ इसका भी आपको प्रूफ। तो ये देखिए, ये भी प्रूफ के साथ देखिए कुचिपुड़ी नृत्य शैली, ये मार्क भी किया हुआ है मैंने। तो कुचिपुड़ी जो नृत्य शैली है ये किस राज्य से संबंधित मानी जाती है ये बताया था, मोहिनी अट्टम बताया था, और कथकली किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है ये भी आपको बताया था। ये भी जो स्पेशल मॉक सीरीज चलाई गई थी आपके अपर पीसीएस प्रीलिम्स के लिए, उससे ये क्वेश्चन डायरेक्ट फंसा हुआ है। तो आप देख सकते हैं कई क्वेश्चन पूछे गए हैं हमारे जो सीरीज चलाई गई थी आपके एग्ज़ाम के लिए। तो आप सभी लोग आगामी एग्ज़ाम के लिए भी जुड़ सकते हैं हमारे YouTube channel study with aim से, सब्सक्राइब कर लीजिए उसके लिए, और इम्पोर्टेंट यहाँ पे सीरीज़ आपको प्रोवाइड कराई जा रही है। और जिन लोगों ने ये पेपर दिया हुआ है, ये अपर पीसीएस प्रीलिम्स का एग्ज़ाम दिया हुआ है, तो आप बताइएगा आपने अगर हमारे चैनल से स्टडी की है तो आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए हैं, कितने फंसे हुए थे इस पेपर में, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा ताकि और लोगों को भी पता चले। अगला देखिए, तो भरतनाट्यम जो है ये किससे संबंधित था? ये था आपका तमिलनाडु राज्य से कथक संबंधित था, उत्तर प्रदेश से कुचिपुड़ी संबंधित था, आंध्रा से, और मोहिनीअट्टम था केरल से। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था आपका ऑप्शन सी। तो जो भी आपको यहाँ पर वीडियोस प्रोवाइड कराई जाती हैं स्पेशली एग्ज़ाम के रिगार्डिंग, तो आप सभी लोग उनको ज़रूर फॉलो कीजिएगा क्योंकि आपके आगामी एग्ज़ाम भी होने वाले हैं, उनके लिए भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। अगला देखिए, विश्व की शीर्ष सूचना प्रौद्योगिकी यानी IT कंपनियों के संदर्भ में सूची फर्स्ट, सूची सेकंड, सूची फर्स्ट में आपके कंपनीज दी हुई हैं, सूची सेकंड में सीईओ दिए हुए हैं का मिलान करना है और नीचे दिए गए जो कोड दिया हुआ है उसका सही विकल्प चुनना है। तो देखिए कंपनी, गूगल कंपनी की बात करें तो गूगल कंपनी के सीईओ कौन है? इसका राइट आंसर है सुंदर पिचाई। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के सीईओ हैं सत्या नडेला। ट्विटर के हैं पराग अग्रवाल और एडोबे के हैं शांतनु नारायण। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका। अगला देखिएगा, नवंबर 2021 में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने एशिया के सबसे बड़े हवाई अड्डे का शिलान्यास कहाँ पर किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जेवर। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से किस नाटक की रचना हर्षवर्धन द्वारा की गई थी? तो हर्षवर्धन के द्वारा की गई थी किस नाटक की रचना? इसका आंसर भी मैंने कई बार आपको बताया है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या था? प्रियदर्शिका था। कई क्वेश्चन फंसे हुए हैं हमारे सीरीज से, तो सीरीज जो है हमारी जरूर फॉलो कीजिएगा, आगामी एग्जाम के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश महिला शासक रुद्रमा देवी से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा काकतीय। कौन सा राजवंश? काकतीय राजवंश। अगला है, लीलावती के लेखक भास्कर द्वितीय था। लीलावती का लेखक भास्कर द्वितीय जो है जो था ये एक गणितज्ञ था। अगला देखिए, वह धार्मिक पुस्तक जिसमें कृषि कर्म की आठ विभिन्न अवस्थाओं का वर्णन मिलता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। इसमें थोड़ा सा डाउट हो रहा है मुझे कौन सा वाला करेक्ट होगा, तो आप सभी लोग आपने कौन सा लगाया ये आप कमेंट करके बताइएगा। अगला देखिए, शक क्षत्रप काल में सोने चांदी के सिक्कों का अनुपात क्या था? तो उसका राइट आंसर था एक अनुपात पैंतीस, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, गधैया था। गधैया क्या था? ये एक सिक्का था, जिन लोगों ने डीप स्टडी की होगी उनका ये करेक्ट आंसर हुआ होगा। अगला देखिए, उदयनजीरल किस वंश से संबंधित था? देखिए उदयनजीरल जो है ये चेर वंश से संबंधित था, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण कराया था? तो एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण कराया था कृष्ण प्रथम ने। अगला है, मौर्य काल में प्रणयम था। मौर्य काल में प्रणयम क्या था? ये था आपातकालीन कर, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रकूट शासक ने प्रतिहार शासक नागभट्ट द्वितीय को हराया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गोविंद तृतीय, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिए, हजार दिनारी नाम से किसे जाना जाता है? हजार दिनारी नाम से जाना जाता है मलिक कफूर को। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन इन इल्तुतमिश का प्रतिद्वंदी नहीं था? तो मलिक अल्तुनिया जो है ये इल्तुतमिश का प्रतिद्वंदी नहीं था। अगला देखिएगा, ऋग्वेद के सर्वाधिक मंत्र किस वैदिक देवता को समर्पित है? तो इसका आंसर भी आपको बताया था, इसका राइट आंसर क्या था? इंद्र देवता था। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम जैन पारिषद का आयोजन हुआ था? प्रथम जैन पारिषद का आयोजन कहाँ पर किया गया था? पाटलिपुत्र में किया गया था। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन नूरजहां जुंटा का सदस्य नहीं था?
नूर नहीं था कौन? महाबत खान। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? तो जॉन साइमन जो है ये कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था। अगला देखिए, भारत में वित्तीय विकेंद्रीकरण किसने प्रारंभ किया था? भारत में वित्तीय विकेंद्रीकरण प्रारंभ किया था किसने? लॉर्ड मेयो ने। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, गंगाराम तथा खीमदेव नामक दो भाई किस आंदोलन के दौरान शहीद हुए थे? तो किस आंदोलन के दौरान ये शहीद हुए? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, आज की ये वीडियो आपको पसंद आ रही तो लाइक जरूर कीजिए और जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये सेशन पहुँचाइएगा। ये पेपर का जो सॉल्यूशन वीडियो है ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर पहुँचाइएगा। आप सभी से रिक्वेस्ट है मेरा। और देखिए, आगामी जो भी एग्ज़ाम होने वाले हैं उसके लिए भी स्पेशल सीरीज़ आपको प्रोवाइड कराई जा रही है हमारे YouTube channel study with aim पर। सुबह आपको 10 बजे डेली जीएस जीके जीएस के जो क्वेश्चन है वो प्रोवाइड कराए जाएंगे कल से वन लाइनर, और आपके हिंदी की सीरीज़ प्रोवाइड कराई जाएगी। साथ में आपको उत्तराखंड पुलिस स्पेशल की सीरीज़ दी जा रही है और रात को 8 बजे उत्तराखंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो कि आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहता है, तो ये सारे सीरीज़ आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो आप सभी लोग Study with Aim को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर जरूर कीजिएगा। अगला देखिए, राजा राम मोहन राय की प्रसिद्ध कृति थी गिफ्ट टू मोनोथेइस्ट, इस किस भाषा में ये लिखी गई है? तो गिफ्ट टू मोनोथेइस्ट जो है ये लिखी गई है किस भाषा में? फारसी भाषा में। अगला देखिएगा, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में महात्मा गांधी ने किस स्थान पर अनासक्ति योग में अनुवाद का कार्य पूर्ण किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन था। इस आपको सीरीज जो एमसीक्यू वाली सीरीज चलती है उत्तराखंड की स्पेशली, तो वहाँ पे आपको इसका राइट आंसर बताया था कि अनासक्ति योग टीका जो गांधी जी ने कहाँ पर लिखी थी, तो इसका राइट आंसर था कौसानी। कई बार बताया है इस क्वेश्चन को, इसलिए यहाँ पे आपको Study with Aim जो है डिटेल वीडियो बताता है ताकि कोई भी पॉइंट आपसे पूछ लिया जाता है तो आप करेक्ट करें। अगला देखिएगा, भारतीय संघ में विलय के समय टिहरी राज्य का राजा कौन था? ये भी बताया हुआ था। भारतीय संघ का, भारतीय संघ में विलय कब हुआ था टिहरी राज्य का, ये भी बताया हुआ था आपको। और इस समय टिहरी के राजा कौन थे ये भी बताया, तो मानवेंद्र शाह थे। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर था। कई बार बताती हूँ मैं इन क्वेश्चंस को जो कि सीधे ही छपे हुए हैं आपके पेपर में। तो उत्तराखंड की जो सीरीज़ थी एमसीक्यू वाली रात आठ बजे जिन लोगों ने फॉलो की है तो उनके कई क्वेश्चन, उत्तराखंड तो स्पेशली सभी क्वेश्चन आपके करेक्ट होंगे। अगला देखिए, टिहरी रियासत के प्रथम नरेश। देखिए टिहरी रियासत को स्थानांतरित किसने किया था टिहरी में, अपनी रियासत को किसने स्थानांतरित किया टिहरी में, ये भी आपको बताया था। तो इसका राइट आंसर था सुदर्शन शाह। सुदर्शन शाह पर अंग्रेजों ने सात लाख रुपए न देने का वो लगाया था, आरोप लगाया था, इसलिए सुदर्शन शाह ने अपनी राजधानी टिहरी स्थानांतरित की थी। तो ये सभी पॉइंट आपको बताए जाते हैं। और कालू मेहरा का संबंध किससे है? देखिए हमारी जो सीरीज चली थी आपके, देखिए ये सीरीज जो थी ये थी उत्तराखंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो एमसीक्यू चलती है रात आठ बजे वाली क्लास। तो ये क्वेश्चन था उत्तराखंड के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी कालू मेहरा का संबंध किस जनपद से? तो वहाँ पे आपको बताया हुआ था कि जो कालू मेहरा है वो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से किस तरह संबंधित हैं। तो वहाँ पर आपको बताया हुआ था, इसलिए आपको डिटेल वीडियो आपको बताया जाता है। ये आठ बजे वाली सीरीज जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके बहुत सारे क्वेश्चन फंसे हुए हैं। तो जिन लोगों ने ये सीरीज़ फॉलो किया होगा उनका ये वाला क्वेश्चन भी करेक्ट हुआ होगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान जो है इन्होंने एक गुप्त संगठन चलाया था कालू मेहरा ने, इसलिए ये संबंधित हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से। तो ये पॉइंट आपको इसलिए बताए जाते हैं ताकि आप कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो आप करेक्ट करके आएँ। तो जिन लोगों ने ये सीरीज़ फॉलो की है, फिफ्टी वाला ये सीरीज़ है, आप देखिएगा फिफ्टी एमसीक्यू, महत्वपूर्ण एमसीक्यू के जब फिफ्टी वाला सीरीज़ है इसमें ही ये क्वेश्चन बताया था। ये सीरीज़ जो है ये एक दो दिन पहले ही मैंने कराया था एग्ज़ाम के, तो जिन लोगों ने ये सीरीज़ फॉलो किया है उनके करेक्ट हुए हुआ होगा ये वाला क्वेश्चन भी। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका निम्नलिखित निम्नलिखित मध्यकालीन ग्रंथों में कौन सा उत्तराखंड के इतिहास का स्रोत नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है बाबर नामा, ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिए विषुवत रेखा, विषुवत रेखा ये किस देश से नहीं गुजरती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैक्सिको से। अगला देखिए विजयनगर काल में दक्षिण भारत की किस नृत्य परंपरा का पहली बार विकास हुआ? इसका राइट आंसर है यक्षगान। अगला देखिए निम्नलिखित में से किसने खजाइन उल फुतू नामक पुस्तक की रचना की? तो खजाइन उल फुतू नामक पुस्तक की रचना किसने की है? अमीर खुसरो ने। अगला देखिए अमीर खुसरो के टॉपिक में आपको ये क्वेश्चन भी बताया हुआ था। अगला देखिएगा जहाँ पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं वहाँ पर कौन सी पहाड़ियाँ स्थित हैं? वहाँ पर स्थित पहाड़ियाँ हैं नीलगिरी पहाड़ियाँ, ये ध्यान रखना है आपको। अगला देखिए आगामी एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकता है ये क्वेश्चन, तो इसको ध्यान रखिए। अगला देखिए निम्नांकित में से कौन सी जलधारा उत्तरी अटलांटिक महासागर में प्रवाहित नहीं होती है? तो ये कौन सी है जलधारा? बेंगुएला। अगला देखिए विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है न्यू गिनी। अगला देखिए आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, आपका डाउट क्लियर करा दिया जाएगा। अगला देखिए निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो बोरा साइबेरिया ये सुमेलित नहीं है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी है? तो विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी है कौन सी नदी? अमेजन नदी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन कायांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है? कायांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है क्या? इसका राइट आंसर हो जाएगा डोलोमाइट, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, कौन सा पठार अरावली एवं विंध्य श्रेणियों के मध्य स्थित है? इसका राइट आंसर है मालवा। अगला देखिए, विश्व में किस देश को चीनी का कटोरा कहा जाता है? चीनी का कटोरा कहा जाता है क्यूबा को। अगला देखिए, नदी सतलुज नदी की सहायक नदी नहीं है, तो सतलुज की सहायक नदी नहीं है रावी नदी। अगला देखिएगा, निम्नांकित कथन किसने कहा वनस्पति जलवायु का सही मापदंड है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोपेन। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी परत सममंडल में सम्मिलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर है आयन मंडल। सॉरी, निम्नलिखित में से कौन सा देश अफ्रीका महाद्वीप में अवस्थित नहीं है? तो इसका राइट आंसर है था गुयाना। अगला देखिए, संसार की सबसे लंबी धरातली पर्वत श्रृंखला, तो ये कौन सी थी? एंडीज पर्वत श्रृंखला। अगला देखिएगा, माता टीला बांध किस नदी पर स्थित था? माता टीला बांध था आपका बेतवा नदी पर। अगला देखिएगा, एचवीजे प्राकृतिक गैस पाइपलाइन निम्नलिखित में से कौन सा गैस पंपिंग स्टेशन नहीं रखती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुना। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 2011 में सबसे अधिक लिंगानुपात रखता है? तो ये कौन सा राज्य? करना तमिलनाडु, सॉरी कम तमिलनाडु ये राज्य है। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर था। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप लक्षद्वीप था? यहाँ पे करेक्ट लक्षद्वीप कर लीजिएगा, लक्षद्वीप समूहों का अंग नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तिलन चोंग। अगला देखिएगा, कोपेन ने भारत में विशाल मैदान में जलवायु के लिए निम्नलिखित में से कौन से शब्दों का प्रयोग किया था? इसका राइट आंसर था सी डब्ल्यू जी। अगला देखिएगा, उत्तराखंड में कितने जनपद अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से जुड़े हैं? तो देखिए, इसका राइट आंसर भी आपको बताया था उत्तराखंड के महत्वपूर्ण एमसीक्यू वाली सीरीज में, तो पांच अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से जुड़े हुए जनपद है उत्तराखंड राज्य के। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर था। कई कौन कौन से ये जिले थे ये भी आपको बताया जाता है। अगला देखिए, भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य के किन जनपदों में 2001 से 11 के दौरान नकारात्मक जनसंख्या वृद्धि दर्ज की गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पौड़ी गढ़वाल और अल्मोड़ा। अगला देखिए, गोविंद राष्ट्रीय पार्क सम्मिलित है, तो ये सम्मिलित है टोंस नदी के उद्गम क्षेत्र से। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान सिडकुल से संबंधित नहीं है? तो सिडकुल से संबंधित नहीं है क्या? रुड़की। बाकी सेलाकुई, सितारगंज और हरिद्वार ये संबंधित है। अगला देखिए, खैर किस प्रकार के वन में पाया जाने वाला वृक्ष है? तो इसका राइट आंसर है उपोष्ण कटिबंधीय वनों का। अगला देखिएगा, कोडरमा किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? कोडरमा जो है ये प्रसिद्ध है अभ्रक के लिए। अगला देखिए, भारत का पिट्सबर्ग है तो ये है जमशेदपुर में। अगला देखिएगा, भारत का पिट्सबर्ग है जमशेदपुर। अगला देखिए, लोक लेखा समिति के लिए लोकसभा से कितने सदस्य निर्वाचित किए जाते हैं? इसका राइट आंसर भी कई बार बताया है मैंने, तो इसका राइट आंसर क्या था? पंद्रह। अगला देखिए, कांग्रेस द्वारा भारत की पूर्ण स्वतंत्रता के लक्ष्य की घोषणा किस अधिवेशन में की गई थी? इसका राइट आंसर था लाहौर अधिवेशन। तो ये क्वेश्चन भी सीधे छपा है, ये भी बताया हुआ था। अगला देखिए, भारत की संवैधानिक सभा द्वारा राष्ट्रगान जन गण मन की हिंदी प्रारूप कब अपनाया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 24 जनवरी 1950 को। अगला देखिए, निम्न निम्नलिखित में से कौन भारत के मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे? तो भारत के मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्रा। अगला क्वेश्चन है, नवसृजित केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर का प्रथम उपराज्यपाल निम्न में से कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा गिरीश चंद्र मुर्मू। अगला देखिएगा, करंट अफेयर्स वाली सीरीज में आपको बताया हुआ था गिरीश चंद्र मुर्मू, इसका राइट आंसर था, जो एक बार आपको करंट अफेयर्स की सीरीज कराए गए थे ना, निर्वाह पर बताया था। अगला देखिए, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस तीनों सेनाओं के सेवाओं के विषय में किसके सैन्य सलाहकार हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत के रक्षा मंत्री के। अगला देखिए, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? ये क्वेश्चन भी आपको बताया है, तो इसका राइट आंसर था वर्ष 1919। अगला देखिए, संपत्ति का अधिकार निम्न में से कौन सी श्रेणी में सम्मिलित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कानूनी अधिकार। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता करता है? क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता करता है भारत के गृह मंत्री। अगला देखिएगा, किसी यदि किसी पंचायत को भंग किया जाता है तो उसके चुनाव माह के भीतर डैश माह के भीतर हो जाने चाहिए, तो उसका राइट आंसर है छः माह के भीतर। अगला देखिए, भारतीय संविधान की निम्न में से किस सूची में दल बदल विरोधी अधिनियम के प्रावधान मौजूद है? ये है आपकी दसवीं अनुसूची। देखिए ये सीरीज जो है, ये पेपर इसका सॉल्यूशन पहले ही हो चुका था, लेकिन टाइम की कमी के कारण मैं इसको आपको नहीं दे पाई थी, अपलोड नहीं कर पाई थी, तो रिकॉर्ड नहीं कर पाई थी, तो आज मैं इसलिए ये लेके आई हूँ ताकि आप करेक्ट कर लीजिएगा अपने आंसर। अगला देखिए, निम्नांकित में से कौन सा संवैधानिक संशोधन भारत में पिछड़ी जातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग के गठन से संबंधित है? तो ये कौन सा संवैधानिक संशोधन है? एक सौ दोवां संवैधानिक संशोधन। अगला देखिए, राज्य विधान परिषद के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? तो इनका कार्यकाल छः वर्ष के लिए होता है। अगला देखिए, भारत द्वारा पहले प्रयोग नहीं की प्रमुख नाभिकीय नीति अपनाते समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी। अगला देखिए, निम्नलिखित तिथियों में से किस दिन भारत में नागरिक सेवाएं दिवस मनाया जाता है? देखिए नागरिक सेवाएं दिवस मनाया जाता है भारत में कब?
अप्रैल 21 को 21 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला देखिए, केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्ष 2005 में। अगला देखिए, वायु संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष बना था? इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में। अगला देखिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित करना था। एक तरफ आपके राज्यों के नाम दिए थे, दूसरी तरफ राज्यसभा की सीटें दी हुई थी। तो झारखंड में कितनी सीटें थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा छः सीटें थी झारखंड में, उत्तराखंड में थी तीन सीटें, छत्तीसगढ़ में थी आपकी कितनी सीटें? छत्तीसगढ़ में पाँच सीटें और पंजाब में सात सीटें। तो इस आंसर था ऑप्शन डी। अगला देखिएगा, भारत में सार्क यानी दक्षिण शिखर सम्मेलन सर्वप्रथम किस वर्ष घोष आयोजित किया गया था? तो उसका राइट आंसर था 1986 में। अगला देखिएगा, उत्तरांचल नाम परिवर्तन अधिनियम निम्नांकित में से किस वर्ष अस्तित्व में आया? तो ये अस्तित्व में आया था वर्ष 2006 में। अगला देखिए, उत्तराखंड राज्य निम्न में से किस तिथि को अस्तित्व में आया? तो ये तो सभी को पता है 9 नवंबर सन 2000 को, ये कई बार बताया भी है हमारे द्वारा। अगला देखिए, निम्न में से उत्तराखंड का वह कौन सा मुख्यमंत्री था जिसने विधानसभा में गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने की घोषणा की? तो ये की थी घोषणा किसने? त्रिवेंद्र सिंह रावत ने। अगला देखिए, औपनिवेशिक कुमाऊं और गढ़वाल के निम्नांकित में से किस कमिश्नर ने राजस्व पुलिस प्रणाली का प्रारंभ किया था? तो देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन भी आपको बताया हुआ था, जिसका राइट आंसर क्या था? Sir Henry Ramsay. Option C बिल्कुल राइट आंसर था। अगला देखिए, उत्तराखंड के कितने लोकसभा सांसद निर्वाचित होते हैं? ये भी बताया था, पाँच होते हैं। अगला देखिए, टोबिन टैक्स लगाया जाता है। टोबिन टैक्स जो है ये लगाया जाता है विदेशी विनिमय लेन देन पर। अगला देखिए, भारत में कृषि उत्पादों के बाजार को कौन नियमित करता है? इसका राइट आंसर था राज्यों द्वारा अधिनियमित कृषि उत्पादन उत्पाद विपणन समिति अधिनियम के द्वारा। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन राष्ट्रीय विकास परिषद के संबंध में सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या था? यह एक वैधानिक निकाय है। अगला देखिएगा, किस वर्ष लोकसभा में महिला सांसदों की संख्या न्यूनतम थी? इसका राइट आंसर था वर्ष 1977। अगला देखिए, निम्न में से किसे संसद की कार्यवाहियों में भाग लेने का अधिकार प्राप्त है? तो इसका राइट आंसर था भारत के महान्यायवादी को। तो ओके गाइज, 150 क्वेश्चन थे आपके इस पेपर में जो आपको सॉल्व करा दिए गए हैं। किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, आपका डाउट क्लियर करवा दिया जाएगा। तो ओके गाइज, आज के वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।